नमस्कार किसम भाईयों आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत दोस्तों टमाटर की संपुर्ण जानकर यानि कि टमाटर की A to Z वाले इस वीडियो के अंदर आपको मिलने वाली है बहुत सारी जानकरी तो हमारा पार्ट वन रिलीज हो चुका है कल ही हमने उसका वीडि चाहिए चाहिए सथी सथासद जमिन की तैयारी मल्चिम पेपर का चुनाव में उस पाट वन में देक्wał है तो आपने पाट वन नहीं देखा है तो आप बहुत सारा ज्यान आपके दिमाग में बिल्कुल रहेगा तो चले अभी हम पार्ट 2 की शुरुवत करके हो और उसकिस टमाटर की खेती के अंदर पानी देने के दू तरीक है, एक फ्लड इरिगेशन जिसे आप खुला पानी भी खेते हो, साथी साथ आप इन लाइन के जरिये भी आप अपने टमाटर की फसल को पानी दे सकते हैं, तो कौनसा वाला तरीका अच्छा है, तो मेरे इसाब से जो इन पानी दे सकते हो, थोड़ा मल्चिम पेपर के कॉस्टिंग में बचत करके, अगर आप सोच रहे हो कि पैसा कम रहे हो, तो यह बिल्कुल गलत है, क्योंकि अगर विदाउट मल्चिम पेपर, अगर आप टमाटर की केती करने जाओगे, या फिर कोई अन्ने भी केती करने जा अलग से लेवर भी लगवाने पड़ते, तो इससे अच्छा है, अगर आप मल्चिम पेपर ही डलवाएंगे, तो अच्छी बात है, तो मल्चिम पेपर डालने से पहले आपको इनलाइन डाल देना चाहिए, तो अभी हमारा इनलाइन का सेलेक्शन भी हो गया है, अभी एक बात आती है, क्यार इनलाइन के अंदर हमें जो ड्रिपर जो होते हैं, जहां से पानी टपकता है, तो वो जो ड्रिपर होते हैं, वो कितने अंतराल पे होने चाहिए, यह जो अंतर है, यह कितना होना चाहिए, तो सिंपल बात है, कुछ-कुछ लोग क्या करते हैं, इसका एक ज intrlin wisely they PAT GET सकते हो और समफी साथ दोब ले सकते हो तो यह तीनों ऑप्षन हाते हैं आपको यह जो अंतर है इसका सब्सक्राइब करना है आपको समें बात याद रखना है कि अगर आपके जमीन पानी गती से निकल जाता है, यानि कि हलकी वाली जमीने वाटर होल्डिंग कैप सिटी बिल्कुल ना के बाराबर है, तो ऐसे सिच्वेशन में ये ड्रिपर जितने नजदिक होंगे उतना अच्छा है, तो सबसे कम दूरी वाले ड्रिपर को आप यहाँ पे ले सकते हो, लेकिन अगर आपक दूर क्यों, इसके पिछे का कारण है कि अगर भारी जमीन में अगर ये ड्रिपर दोनों नजदिक रहेंगे, तो यहाँ पे वाटर लॉगिंग कंडिशन बहुत जल्दी हो जाएगी, और वाटर लॉगिंग कंडिशन जल्दी हो गई, तो जड़ो कवी का सच्ची तरके से ने होगा, विल जैसी समस्या जादा आएगी, डाइबेक जैसी समस्या भी आपको आ सकती है, नूट्रिंट अप्टेक्ट में भी दिक्कत आती है, तो यह सभी कारण वश्ट, आपको सिंपल क्या करना है, ज्यादा वाटर लॉडिंग के अपसिटी, यानि कि ज्यादा पाल होगे, तो उनके लिए मीडियम वाला जो है, वो सबसे बेटर है, आप आग बंद करके भी इसका इस्तमाल कर सकते है, आपकी जमीन कैसी भी हो, आपको जो सही रीजल्ट है, वो मिल जाएगा, लेकिन यह सब जो बोला में ने, यह आप कोनसे मोसम में टमाटर लागाने वाल गर्मिके दिनों में आपकी जमीन भारी हो, यह फिर हलकी हो, आपको यह जो ड्रिपर का जो भी डाल लिया, अभी आती है मल्चिंपेपर डाल दिया, मल्चिंपेपर डालने की परोसीजर आपको पता है, बहुत सारे टूट्रेल वीडियो आपको он-line मिल भी जाएंगे, और साथी साथ एक बात ध्यान में रखो कि मल्चिंप डालने के बाद एक फारी आती अब इसको होल के से करें, तो उल करने के लिए आपको भी पता है, एक टीन का डबबा आता है, जिसको हम क्या करते हैं, एक को ये धीन करने की जोरूरत नहीं, उसी टिंग के डब्बे को एक तार से ऐसा लपिट लेते हैं और उसमें कोईला डाल देते हैं, जला हुआ कोईला, तो कोईले के कारण क्या होती है, यहां पहले हीट बढ़ जाती है, और हीट बढ़ने के कारण, मल्चिं पेपर पर अगर यह रग देते हैं, तो यहाँ पे यह जल जाता है और जलने के गारणा आपके होल बहुत आर्षानी से पढ़ जाते हैं यह टूट्रेल आपको यूटूब पे भी मिल जाएगा आपको यह सिंपल वाली बात बताने की जरूरत नहीं लेकिन कुछ लर्नर हो सकते हैं उनके लिए हमने यह एक्स्प यह टूट के तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि जो होल ने वो जिञजयाग में किरने समझ गए यह जिग जैग में अगर आप होल करोगे तो आपकी जो पोदोर की संक्या है वह ज़्यादा पैमाने पर वैठेगी और साथ ही साथ आपका प्रोडुक्शन भी अच्छा रहेगा एरिएशन इस जिग जैग में बहुत अच्छी तरीके से रहता है चाहिए आपकी ज आंतर दो खिड़ भी रहता है तो चल जाता है को टेंशन वाली बात नहीं है आपको यह सब गैप मैनेज करना है हाला कि यहां पर एक बात ध्यान में रखनी है कि जित जमीन जो ज्यादा डिप सोयल होती है न उत जमीन में पोधा ज्यादा बढ़ता है मतलब लंबे समय के पहुदे का काल रहता है हर्वेस्टिंग लंबे समय के लिए चलती है तो वहां पर आंतर जादा रखेंगे तो आप लंबे समय के लिए अच्छी तरह के से डीशिस प्री आपके प्रसल को चला सकते हो लेकिन क्या होता है हर्वेस्टिंग बहुत जल्दी हो जाती भी कर सकते हो तो यह आप एक और इंपोर्टन बात आती है यार देखो जमीन हलकी हो या फिर भारी हो एक और सब्जेक के हाँ पर इंपोर्टन रहता है कि आपके वराइटी गच्छो ना आपके वराइटी के अंदर वीगर जाता है यानि कि वो ज्यादा बढ़ती जेनेटिक वराइटी का चुनाव किया है उस वराइटी में यह चीजे हो सकती है तो आपको सिंपल एक काम करना है यह जो अंतर है इसको बढ़ा देना है आपको वराइटी का अंददा आपकी दमिन में होना चाहिए तो वराइटी अगर आपकी वराइटी ज्यादा ग्रोथ नहीं करत तो आपको यहां पे एक बात समझनी है कि जिसकी हाईट जादा ने बढ़ती जादा क्यानोंपी जादा जल्दी जल्दी ने बढ़ती ही तो वहां पे आंतर आप कम भी करते हो तो चल जाता है तो किसम भाई हो टामाटर की खेती करते वक्त सबसे महतोपुर्ण विशे रहता है वराइटी का चुनाव यानि कि आप कौन से जाती के पौधे अगर आप टामाटर के लगाएंगे तो उससे आपको अच्छा प्रोडक्शन मिलेगा लेकिन इसमें कुछ बाते इतनी इंपोर आपको चुलना चाहिए यहां पर एक बात बताना चाहता हूँ एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि नाम को सुनकर अगर आप किसी भी वरेट्प चुनाव करोंगे तो आप गल्तिया कर बेण हालके आपने आईसा किया भी होगा एक बड़ा खेतवाला किसान अगर कुछ यानि कि उसका प्रोडक्शन अच्छा हो जाता है तो वहाँ पे यह जो गलतिया होती यह क्यों होती है इस सेक्षन में आपको पता चल जाएगा हालागि आल इंडिया में यह चैनल काम करता है तो इसकी वजह से हम यहाँ पे वहराइटी का नाम नहीं बता सकते लेकिन सीजन समझ रहे हो बारिश का मौसम हो सकता है ठंड का मौसम हो सकता है गर्मी का मौसम होता है अब देखो बारिश के मौसम में क्या होता है बैक्टर ब्लाइट फंगस का ज्यादा अटक होता है तो ऐसे सीच्वेस्चन में और प्रोडक्शन भी उतनी थुलना में सबसे ज् करना है कि जो दीशीच Presh stronger को अच्φी तर के से हेंडल कर सके और साथी साहत बारिष के मोसम में vectorial因 supportivegy जादा तो में जब आ ज़ादा तकलिफ़िप्ना हो इसलिएला हमें यह जो वराइटी होती है बारिष के मोसम में वह अच्छी तर के से चुनाव करने है साथВот century 해 wealth है उसकी उतना सक्ष और मोटा हो उतना अच्छा रहता है हाला कि calcium के जरिये या फिर cppu गोतेज डवल के जरिये हम उतको cracking होने से तो बचा सकते ही लेकिन कुछ चीज़े अगर variety के अंदर पहले से मोजुद हो तो ज्यादा सर पटकाने की आपको दरूत नहीं पड़ती है तो ठंड के मौसम में आपको इस तरके से variety का चुनाव करना ह गर्मी के मोसम में कैसे variety का चुनाव करना पड़ता है कि देखो गर्मी के मोसम में कितना भी पानी दो कितना भी fertilizer दो आपकी variety या फिर आपकी टामाटर की पसल की जो भी ग्रोत है वो अच्छी तरके से होती ही नहीं है तो ऐसे situation में आपको क्या करना है टामाटर के पोदो को ज्यादा ग्रोत हो मिलती है ऐसी चीजे तो आप देते ही हो रहते हो लेकिन अगर यही चीज अगर variety के अंदर ही मिल जाए विग्रस वाली variety का चुनाव अगर गर्मी के मोसम में करे और साथी साथ जो भी एक तापमान का तनाव है इस ट्रे से उसको संशिल करने वाली भी अ इसके साथ साथ अभी दूसरा matter आता है size अभी size का भी एक महत पुर्ण विश है इसलिए रहता है कि अलग-अलग मंडियों में अलग-अलग प्रकार के size को rate मिलता है यानि कि क्या होता है कोई लंबे गोला कार रही थे कुछ एकदम गोला कार रही थे वो कुछ ऐसा एकदम क बद्दू के जैसे रहते तो इस तीनों प्रकार के वराइटीस के अंदर आप देख सकते हो इस तीनों प्रकार के वराइटीस के अंदर जिनका साइज अलग अलग है इन में से कुछ आकर को ज़्यादा रिट मिलता है और हर एक वर्हैटीज में क्या होता है आकर समझ रहो है और साइज अलग चीज़ है या आकर समझ रहो हो मैं बाद में साइज भी बताऊंगा तो आकर पहले तो महतोपूर्ण रहता है पहला पॉइंट अभी हम बात करेंगे साइज की साइज की बात कर रहें तो क्या होता है कई कुछ मार्केट में छोटे बहुत छोटे चोटे चोटे चेरी टोमेटों भी गहते हैं उसको कुछ जगह पे चेरी टोमेटों नहीं चलता और कुछ जगह पे मोटे-मोटे टोमाटर चलते तो यह जो मार्केट है आपका व तो मार्केट के इसाब से बनाने की कोशिश करो जो डिमांड है उसकी इसाब से करो अपनी मन की बात यहां भी नहीं चलने वाली है क्योंकि घ्रहक के इसाब से अगर हम सप्लाइ करेंगे तो आपे प्रॉफिट होता है तो इस तरीके से साइज या और और साइज इन दोनों का महत्व रहता है आकार भी बहुत महत्व पुर्ण रहता है जो भी किसां टमाटर की खीती बहुत दिनों से कर रहे उनको तो यह बात पता ही होगी इसके बाद आता है कि आप किस परपस के हिसाब से मतलब क्या होता है कुछ कंपनियों से टेंडर हो जाता है एक लगानी है और उससे हम केचप बनाएंगे और आपको इतने इतने रेट में हम आपका माल उठाएंगे तो ऐसा एग्रिमेंट होता है कुछ-कुछ लेकिन जब रेट रहते हैं तब ऐसी चीजों की दरुद पढ़ जाती है हलागी यह सिस्टम थोड़ सा भी बन पढ़ रहा है क्योंकि टमाटर को रेट ने मिल रहा है पिछले साल गर्मियों में 2000 रुपई तक रेट थे बहुत अच्छे रेट थे और उसके बाद बारिश के म बात आती फिर से प्लावड रॉपिंग होता है इसलिए पिछले साल किसी का ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं हो तो पिछले साल टमाटर को भी पूरे साल में अच्छे रेट मिल रहे थे तो अगर माली नहीं होगा तो यार क्या माजा है तो खाने के लिए जो भी टमाटर है यानि कि ग्रहनियों को लेके जाने के बाद वो टमाटर आपके ज्यादा लंबे समय तक के लिए टिकने चाहिए आप ऐसी भारेटी का चुनाव कर सकते हो जिसमें आप देख सकते हो कि कीपिंग क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए इसके बाद आता है रेजिस्टन्स तो र जुदार्ण की तोर पर आप यहां पिए पर ए समॉझ लोग ए एक तीर है इस तीर के दो छोर है एक बाजो में है आपका उत्पादन है और दूसरे बाजो में है आपकी मजबुती है यानि कि आप जो देखते हो ना D.C. वाराइटी में क्या होता है इकि मजबुती जाधा होती है आप देखो देसी वराइटी के अंदर आपको उत्पादन कम मिलता है लेकिन वो रोगों के किटों के टेंपरेचर के पानी के तनाव के सभी प्रकार के तनाव से वो संशिल होती है तो उसको मजबूती कहा गया यह आप है और जो भी वराइटी आप हाइब्रीड में देख रहे हो नहीं नहीं वराइटी आ रही है वो उत्पादन देने में बहुत अवल है कोई उससे मुकर नहीं सकता है लेकिन बात आपको यहां पर समझना है कि उत्पादन जादा मिलता है लेकिन उस उत्पादन के साथ आपको तोपे में क्या मिलता है नाजुक्पन मिलत यानि कि जो उत्पादन ज्यादा होता है five Ihres वाली होती है और व्हेगर के साथभ स्थ प्तियों में नाज़ूपन फछीयएश भी जाती है तो यहाप यहाँ में क्या चाहिए मजबूती भी चाहिए और उत्पादन भी आच्छा चाहिए तो अगर आपके आप बैस से आप अगर एसी वराइटी ढूंसों को अपने एरिया में जिससे आपको यह मजबूती भी मिले और उत्पादन भी अच्छे से मिले तो आ प्रोड़ोसा ना दुखवाने क्योंकि प्रोड़क्शन उसका ज्यादा आता है फ्लावर सेटिंग भी अच्छा आता है तो यह जो वराइटी मैंने बताई यह पूरी इंडे में नहीं चल सकती आपको आपके हिसाब से आपके एरिया के हिसाब से चुनाव करना पड़े गया क्योंकि वराइटी के अंदर अगर दम ने होगा तो आप इस्तमाल प्रैक्टिस वाला कंसलेंट रख लै बेस्ट फ्रैक्टिस से अपना ले बेस्ट फर्टिलाइजर के मैनेजमेंट रख लै कुछ बहीं प्रोड़क्शन रहे क्योंकि आपका यह वराइटी का चुनाव अ आपको अच्छी तरीके से उसका utilization याने कि इस्तमाल करना है तो इसके बाद आता है उत्पाधन तो वही बात होगे यार उत्पाधन और मजबूती आपको अगर ज्यादा उत्पाधन चाहिए तो अभी यह बंदे कुछ कहेंगे अभी उत्पाधन का विशे हागा है तो हम कु कुछ बंदे होगे यार मेरे जैसे यार नहीं मेरे को तेरी बात नहीं सुनना है मेरे को तो यह मजबूती भी चाहिए और उत्पाधन भी चाहिए और यह दोनों के दोनों चोर की यह पॉइंट चाहिए मेरे को बिच में नहीं खड़ा होना मतलब मेरे को यह दोनों 50-50 नह सब करना है और वाली वाराइटी के अंदर आपने पत्तिया रभ बना के रखी तो वहाँ पे मझबूती भी आपको सोटा का मिलने वाली है तो ऐसे मद्बूति के साथ अगर आप खिती करोगे और साथी साथ या पर एक और डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि आप ऐसी वर्रेटी का चुनाव कर रहे हो तो आपको डिसीज और इंसेक्ट मैनेजमेंट बहुत ही तगड़ा रखना पड़ेगा क्योंकि उसमें अगर थोड़ इसी चुकी हो गई तो आपका गेम ओवर भी हो सकता है तो यहाँ पर आपको भी आपके मन में सावला आएगा वाई पतियार रख केसे करें जो हमरे पुराने सब्सक्राइबर है उनको पता है पतियार रख केसे करें आप नए हो तो पहले चानल को सब्सक्राइब कर लो और हमने पतियार रख केसे करें इसके उपर बहुत ही अच्छा वाला वीडियो बना के रखाए जितनी भी आईडियाजे मार्केट के उतने सब के सब वीडियो में डाल दिया है आप चाहो तो वीडियो बाद में भी देख सकते हो तो यह हो गया अभी रही बात मार्केट के मार्केट के इस सबसे वारेटी का चुन हो जिसका जिकरा हमने आगे पहले भी कर लिया है तो मार्केट के इस सबसे मतलब क्या है आपका मार्केट लोकल है या एक्स्पोर्ट है यार देखो बात अगल मार्केट में थोड़ा खराब हो गया थोड़ा फिलफिला हो गया थोड़ा लाल माल चलता है आपको भी पता है कई अर्मज़ा एसे इई कि हमको व cent से उल्टा हो जाता है तो लोकल में जाल वाला ज़नाले कि यह दोने功 में उत्पदन क्पिंग एा पोधय के ंंदर समझ लो कि अभी यहापे देखो एक, दो, तीन, चार और यह पाच फल लगे हैं. ठीक है? पाच फल लगें. और दूसरे पोधे के अंदर आप समझ लेना कि यहापे एक, दो, तीन, चार, पाच, और यह चटा और सात्वा लगाएं. तो समझो यह 6 फल लगे हैं, और यहापे 5 फल आच्छी होगी क्यों कि इसमें लिमिटेड इसके जो भी स्टॉरेज इस सब में समान तर्के से डिवाइड हो जाएगा और इसकी कीपिंग क्वालीटी वह आफ़वल दर्जे की हो जाएगी इसलिए जो माले एक्सपोड के अंदर जाने के लिए बहुत अच्छा है लेकिन ल थोड़ी बहुत तो कम होई जाती है, हाला कि keeping quality की इसके उपर डिपेंड है, तो ये keeping quality डिपेंड है आपके calcium के उपर, आपके जमीन के अंदर, या फिर आपके practices के अंदर calcium का जितना आची तरके से इस्तमाल होता जाएगा, उतना ही आपके फसल के अंदर, tomato के अंदर, जो भी quality होगी, keeping quality, वो अवल दर्जे के मिलेगी, तो इसलिए आपको क्या गरना है, liquid vortex mixture का आप बार बार ड्रेंचिंग भी कर सकते हैं, drip के मादेम से भी दे सकते हैं, दमिन में जाना चाहिए, इतना ही logic है, तो liquid vortex mixture है क्यों बाही एक तिर से कही नेशाने लग जाते हैं, तो उसके क्या करेंगे, लास्ट पार्ट में क्या करेंगे, इसको जो भी सवल होंगे, उनको एक साथ आपको बता देंगे, जिससे ये A to Z हो जाएगा, दोस्तों वीडियो बहुत ही लंबा हो रहा है, तो इसलिए हम क्या करने वाले कि आगे की जो जानकरी आगले पार्ट में डाल द है, वो तो कई गुना इससे को सो दूर है, तो आप इसको समझ सकते हो, तो आप कहोगे कि यार फिकता है, ऐसा फिकने वाला चीज नहीं है, आप याद कीजे, आपने जब मेरे को कमिटमेंट किया था, यार लाइव करो, लाइव करो, हम आपको सपोर्ट करेंगे, तो मैंने मेरा फैमिली ट्रबल चल रहा था, उसकी वज़े सीरी लेट हो गई, उसके लिए शामा चाहता हूँ, लेकिन अभी मेरा वादा कम्प्लेट भी कर रहा हूँ, तो आपको एक और टार्गेट इसलिए दे रहा हूँ, वन मिलियन का टार्गेट है हमारा, आपको अगर इससे भी वर्ल्ड क्लास लेवल की जानकरी चाहिए, तो क्योंकि वो मेरी पूरी जिंदगी की जहां पुझे में आपको मुप में दे रहा हूँ, तो कोई भी चीज मुप में अच्छी नहीं होती है, इसलिए आपको टार्गेट दे रहा हूँ, तो इन वीडियो को जादा जाद शेर कीजिए, चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, आपके सपोर्ट के माद्यम से ही, यार देखो, अभी आपका होगी ये वन मिलियन वाला क्या मामला है, तो यार देखो, हम जितने भी अलग अलग अलब प्रकार के चैनल देखते यूट्योब के उपर, उनके मिलियन में फॉल करते हैं, लेकिन एजुकेशनल चानल वाले की ताकत अभी आपको दिखानी है, बस मेरे को इतना ही कहना है, तो अभी हम ये वीडियो यह पर खतम करते हैं, और मिलते हैं नेक्स पार्ट में, जै जावान, जै किसा,